आज की जो रेसिपी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होने के साथ साथ बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। तो इसे स्टार्ट करने से पहले आप में से जो भी मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए आज हम बनाएंगे टेस्टी हेल्दी banana shake. तो इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो banana shake बनाने के लिए मैंने यहाँ पर चार बनाना लिया है, जिसका मैंने छिलका हटा लिया है और अब मैं एक ग्राइंडिंग जार के अंदर एक बनाना के दो पीस करूँगी और उसे इस तरह से डाल दूँगी। इसी तरह से हमें सारे बनाना को इसके अंदर डालना है। फिर मैं इसके अंदर डालूंगी बादाम। तो मैंने बादाम को चार से पाँच घंटे के लिए पानी में भिगो कर रख दिया था। अगर आप जल्दी में बना रहे हैं तो आप डायरेक्ट बादाम भी डाल सकते हैं बिना भिगोए हुए। फिर मैं इसके अंदर डालूंगी चीनी। तो चीनी ऑप्शनल है, आप इसे स्किप कर सकते हैं या फिर चीनी की जगह आप शहद भी डाल सकते हैं। अब हम शेक बना रहे हैं तो शेक बनाने के लिए दूध की तो ज़रूरत पड़ेगी ही। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ठंडा ठंडा सा गाय का दूध लिया है। आप जो भी दूध यूज़ करते हैं वो ले सकते हैं और ज़रूरी नहीं कि आप ठंडा दूध लें, आप नॉर्मल टेम्परेचर का भी दूध ले सकते हैं। तो ये banana shake बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है। तो इसी तरह से हमें टेस्टी हेल्दी banana shake बनाना है। देखा कितना आसान है इसे बनाना और ये पीने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और बहुत ही आसान है इसे बनाना। बच्चे हो या बड़े, सबको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली रेसिपी है। तो आपको मेरे चैनल पर और भी इसी तरह की रेसिपीज़ मिल जाएंगी, तो आप बाकी रेसिपीज़ भी देख सकते हैं।
अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो उसे
को लाइक ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और आप भी इसे ज़रूर बनाएं और मुझे कमेंट बॉक्स में भी ज़रूर बताएं कि आपको banana shake की रेसिपी कैसी लगी।